हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार सभी को। मैं Chef Ashok स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel cooking with chef Ashok. तो।
तो आज मैं आपको प्रोटीन और विटामिन से भरपूर ब्रोकली की सब्जी बनाने का एकदम इजी तरीका बताऊंगा। इस तरीके से आप सब्जी बनाएंगे, आपकी ब्रोकली की सब्जी काफ़ी हेल्दी और टेस्टी बनेगी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक फुल ब्रोकली का लिया है, इसका जो वेट है 500 ग्राम है। अच्छी तरह से मैंने इसको धो लिया पहले। इसके बाद हम इसकी कटिंग करेंगे। तो ये देखिए डंठल से आपने इस तरह से पकड़ना है और इसके जितने फूल हैं ना उनको छोटे छोटे पीसेस में कर देना है इस तरह से। और ये जो डंठल है ना इसको आपने फेंकना नहीं है, इसका भी हम यूज़ करेंगे सब्जी में। तो सबसे पहले जो बड़े-बड़े फूल हैं ना उनको आपने छोटा कर देना है इस तरह से, ताकि जल्दी पक जाएं। तो देखिए कटिंग कर ली है। अभी जो डंठल है ना इसमें जितना भी हार्ड पार्ट है उसका यूज़ तो हम नहीं करेंगे, पर जो सॉफ्ट वाला पार्ट है ना उसको आपने देखिए नाइफ़ की सहायता से इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में काट लेना है कि ज़्यादा हार्ड होता है, इसको आप स्टॉक में यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए इस तरह से आपने डंठल को चॉप कर लेना है। चॉप मैं तो कर रहा हूँ ताकि ये जल्दी पक जाए। इसको हम स्टीम करेंगे ना, स्टीम करने से दो मिनट में पक जाता है। तो कटिंग हो गई। अब एक बर्तन में आपने पानी को बॉईल करना है, एक छन्नी में आपने ब्रोकली को एक साइड में रखना है और एक साइड में डंठल रखने हैं। और कम से कम तीन से चार मिनट तक आपने ब्रोकली को स्टीम करना है। सिर्फ तीन से चार मिनट तक ब्रोकली को स्टीम करेंगे, आपकी ब्रोकली एकदम सॉफ्ट हो जाएगी और इसकी न्यूट्रिएंट वैल्यू भी बनी रहेगी। तो कभी ब्रोकली की सब्जी बनानी हो इसी तरह से बनाना चाहिए इसको। ये देखिए कितनी सॉफ्ट हो चुकी है और पक भी चुकी है ब्रोकली। अब हम इसका ना तड़का बना लेते हैं। तो तड़का बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो प्याज लिए हैं और एक टमाटर का यूज़ कर रहा हूँ। तो प्याज और टमाटर को आपने बारीक काट लेना है। आप चाहें टमाटरों को पीस के भी यूज़ कर सकते हैं तड़के में। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है और उसमें थोड़ा सा सरसों का तेल ऐड करेंगे। आप चाहें ऑलिव ऑयल में भी सब्जी को बना सकते हैं। सरसों के तेल को अच्छे से धुआं निकलने तक गर्म कर लेना चाहिए ताकि इसका स्ट्रॉन्ग फ्लेवर ख़त्म हो जाए। फिर इसको नॉर्मल टेम्परेचर में आने देते हैं। थोड़े से खड़े मसाले डालेंगे, दो तेज पत्ता, एक बड़ी इलायची, एक आपने इसमें लौंग डालना है, एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी ऐड करेंगे और एक मैंने इलायची ऐड की है। और इसके साथ में आधा छोटा चम्मच आपने साबुत जीरा ऐड कर देना है। मसाले देखिए तिड़क चुके हैं। इसके बाद एक छोटा चम्मच भर के आप बारीक कटा और लहसुन ऐड कर दीजिए इसमें। और गैस की फ्लेम आपने अभी मीडियम रखनी है। मीडियम फ्लेम में आपने लहसुन को थोड़ा सा पका लेना है। तो ये देखिए हल्का सा लहसुन का कलर चेंज हो चुका था। इसके बाद हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे और साथ में यहाँ पे मैंने आधा छोटा चम्मच नमक ऐड किया है। नमक डालने से ना प्याज जल्दी पक जाता है। अब आपने गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखनी है। मीडियम टू हाई फ्लेम में प्याज को तब तक पकाना है जब तक प्याज का जो कलर है लाइट गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और कंटिन्यू पलटा चलाते रहना है। तो ये देखिए प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो चुका है। आधा छोटा चम्मच आप इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कीजिए और अब आपने गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है। मीडियम फ्लेम में अदरक लहसुन के पेस्ट को आराम से पका लेना है। हाई फ्लेम रखेंगे तो क्या होगा, अदरक लहसुन का पेस्ट ना एकदम से जल जाएगा और अच्छे से पक नहीं पाएगा। फिर हम इसमें थोड़ी सी हरी मिर्ची ऐड करेंगे। तो एक छोटा चम्मच मैंने इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्ची ऐड की है। मिर्ची को भी थोड़ा सा प्याज के साथ पका लेते हैं।
तो ये देखिए, आप देख सकते हैं प्याज का कलर यहाँ पे लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुका है। फिर आपने इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करना है और आधा छोटा चम्मच आपने इसमें degi mirchi powder या कश्मीरी मिर्च पाउडर डालना है। इससे ना कलर अच्छा आएगा। अगर आपके पास दोनों नहीं है, आप थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, हल्दी और मिर्ची को मैंने पका लिया थोड़ा सा। फिर टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर को जल्दी से मिक्स कर लेते हैं ताकि मिर्ची और हल्दी जले ना। और इसके साथ में थोड़ा सा नमक और ऐड कर देंगे। थोड़ा सा नमक मैंने पहले भी सब्जी में ऐड कर दिया था, साथ में थोड़ा सा मैंने पानी ऐड किया है क्योंकि टमाटरों में मॉइस्चर कम है, तो पानी के साथ हम टमाटरों को पकाएंगे, जल्दी पकेंगे। अब टमाटरों को कभी भी जल्दी गलाना हो ना तो ऊपर से कवर करके पकाइए, दो से तीन मिनट तक आपके जो टमाटर है ना जल्दी गल जाएंगे। तो ये देखिए, दो से तीन मिनट तक मैंने ऊपर से कवर करके पकाया है और हमारे जो टमाटर हैं एकदम अच्छी तरह से यहाँ पे गल चुके हैं। और एक बात, अभी मैंने टमाटरों की ना भुनाई नहीं की है, सिर्फ इनको सॉफ्ट करने के लिए पकाया है। यहाँ पे भुनाई कैसे करनी है वो भी आपको तरीका बता दूँ, कैसे अपने टमाटरों का खट्टा टेस्ट ख़त्म करना है। यहाँ पे मसाले भी ऐड कर देते हैं। आधा छोटा चम्मच आप इसमें धनिया पाउडर ऐड कर दीजिए, आधा छोटा चम्मच आप इसमें जीरा पाउडर डाल दीजिए और थोड़ी सी इसमें रोस्ट की kasoori methi ऐड करेंगे। मसालों को भी टमाटरों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और ये देखिए, मसाला को यहाँ पे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसके बाद हम इसमें ना थोड़ा सा दही ऐड करेंगे। तो ये मैंने ना दही लिया, फ्रेश दही, ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। ज़्यादा खट्टा दही होगा तो क्या होगा, सब्जी का टेस्ट खट्टा हो जाएगा। तो दो छोटे चम्मच भर के मैंने इसमें दही ऐड किया। दही से ना बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा जो हमारी ग्रेवी बन के तैयार होगी उसमें। तो दही को भी यहाँ पे मैंने हाई फ्लेम में अच्छी तरह से पका लिया है। इसके बाद आपने क्या करना है, जो डंठल डंठल थे ना हमने स्टीम किए थे, पहले डंठल ऐड कर देने हैं यहाँ पे और डंठल को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है ग्रेवी के साथ में। डंठल यहाँ पे मैंने पहले तो डाले हैं क्योंकि स्टीम करके हमने डंठल को पका तो लिया था, पर बिल्कुल सॉफ्ट करने हैं तो मसाले के साथ इसको पकाएंगे, एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे। तीन से चार मिनट तक इनको पकने दीजिए लो फ्लेम में। ये देखिए, तीन से चार मिनट के बाद देखेंगे आपका जो मसाला है ना अच्छी तरह से पक गया होगा और डंठल भी एकदम सॉफ्ट हो गए होंगे। फिर हम इसमें ब्रोकली ऐड कर देंगे और ब्रोकली को भी मसाले के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब ब्रोकली और मसाला मिक्स करने का क्या होगा, ब्रोकली तो पक चुकी है, मसाला भी पक चुका है, बट मसाला का जो टेस्ट है ब्रोकली के अंदर आना चाहिए। तो ब्रोकली को भी ऊपर से दो से तीन मिनट तक कवर कर दीजिए और मीडियम टू लो फ्लेम में ब्रोकली को दो से तीन मिनट तक आपने पकने देना है। इतनी देर में मसालों का टेस्ट ब्रोकली के अंदर तक अच्छे से आ जाएगा। तो क्या देखिए, मसाले और ब्रोकली अच्छी तरह से यहाँ पे मिक्स हो चुके हैं। आप डालना चाहें थोड़ा सा सब्जी के अंदर पानी डाल सकते हैं अगर ग्रेवी वाली सब्जी खाना पसंद करते हैं। और लास्ट में आपने ऊपर से थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देना है और थोड़ा सा अगर आपके पास बटर है या फिर देसी घी है, थोड़ा सा आप इसमें बटर या देसी घी भी डाल सकते हैं और अच्छे से इनको मिक्स कर लेना है। तो इस तरह से ब्रोकली की सब्जी बनाएंगे, टेस्टी तो बनेगी बनेगी, काफ़ी हेल्दी बनेगी। वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा।